Hello guys, so I welcome all of you to the our YouTube channel Gyan with Sachin. तो दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे polytechnic 1st semester के अप्लाइड मैथमेटिक्स के पहले क्वेश्चंस के बारे में, जो कि 5 मार्क्स का मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस होगा। अगर आप इस बात को अभी तक नहीं समझ पाए कि ये क्वेश्चन नंबर क्या है तो समझ लीजिए। लॉजिक इसका ये है कि हमने 50 इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस की एक सीरीज को लॉन्च किया है, जिसमें फिजिक्स के 50 इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस, केमिस्ट्री के 50 इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस और मैथ के 50 इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को डिस्कस किया जाएगा। हर एक वीडियो में 5 मार्क्स के एक मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को डिस्कस किया जाएगा, जिससे आप सभी के ऊपर बोझ भी नहीं बढ़ेगा और आप सभी के एग्जाम के पहले आप सभी की अच्छी खासी तैयारी हो जाएगी। ठीक है, तो चलिए अपनी इस वीडियो की शुरुआत करते हैं। और साथ ही साथ अगर आपने फिजिक्स और केमिस्ट्री के जो भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस की सीरीज चल रही है उसकी वीडियोस को नहीं देखे हैं तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक गिवन है, वहां जाकर आप देख सकते हैं। साथ ही साथ मेरे टेलीग्राम चैनल को अभी तक नहीं ज्वाइन किए हैं तो ज्वाइन कर लो, क्योंकि अपडेट वहीं पर सबसे पहले मिलती है। साथ ही इंस्टाग्राम पर फॉलो नहीं किए हैं तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक गिवन है, फॉलो कर सकते हैं। तो चलिए अपनी इस वीडियो की शुरुआत करते हैं। तो आज का हमारा जो पहला क्वेश्चन है वो दिया हुआ है कि x plus y plus z equal 8, 4x plus 2y plus z equal 11 और 9x minus 3y plus z equal 6 को क्रैमर रूल से सॉल्व करिए। अब इसके साथ साथ ही अगर हम आप सभी को बता दें कि जो क्रैमर रूल है वो आप सभी के एग्ज़ाम में 100% हर साल पूछा जाता है। ठीक है, क्रैमर रूल जो होता है वो हर साल आप सभी के एग्ज़ाम में पूछा ही जाएगा, मतलब ये निश्चित है कि आप सभी को क्रैमर रूल देखने को मिलेगा। तो इस चीज़ को आप सभी बिल्कुल स्किप नहीं करिएगा, इसको क्रैमर रूल के कई सारे एग्जाम्पल्स को सॉल्व कर लीजिएगा, क्वेश्चंस को सॉल्व कर लीजिएगा, जिससे आप सभी को बिल्कुल ईजी हो जाए सॉल्व करने में। ठीक है, मतलब 5 नंबर आप सभी के फिक्स हो जाए। तो इसमें करते क्या है क्रैमर रूल में कि जो भी इक्वेशंस दी होंगी पहले उन्हें हम डिटर्मिनेंट के फॉर्म में लिख लेंगे। जैसे x plus y plus z, इसका कोफिशिएंट क्या है, इसका कोफिशिएंट है 1 1 1। ठीक है, 4x plus 2y plus z, इसका कोफिशिएंट क्या है 4 2 1। ठीक है, उसके बाद 9x minus 3y plus z, इसका कोफिशिएंट 9 माइनस 3 1। ठीक है, इसको हमने डिटर्मिनेंट के फॉर्म में लिख लिया। अब साथ में राइट साइड में जो इक्वेशन के राइट साइड में गिवन है उसको भी हम कैसे लिख लेंगे, उसको भी हम डिटर्मिनेंट के फॉर्म में लिख लिए। जैसे यहाँ पर 8 8 11 6 का एक डिटर्मिनेंट फॉर्म मैंने बना लिया। इतनी बात आप सभी को क्लियर हो गई होगी। अब आप सभी डिटर्मिनेंट को सॉल्व करने का तरीका भी आप सभी को पता होगा और आपने डिटर्मिनेंट्स को सॉल्व भी किया होगा। ठीक है, तो इसके बाद अब क्या करते हैं कि डिटर्मिनेंट को हम सॉल्व कर लेते हैं। अब इसको सॉल्व करने का मेथड सिंपल है, 1 को ले लिया, उसके बाद यहाँ पर 2 1 जा 2 करके -3 करके यहाँ पर डिटर्मिनेंट को सॉल्व कर लिया। तो ये बेसिक चीज़ें हैं, आप सभी को कंसेप्ट क्लियर होना चाहिए कि डिटर्मिनेंट को सॉल्व एक्चुअल में करते क्या हैं। ठीक है, तो ये डिटर्मिनेंट को मैंने सॉल्व कर दिया, 1 यहाँ पकड़ा और इसके बाद 2 इंटू 1 करा और फिर -3 इंटू 1 करा। ठीक है, इसका इसके में कर दिया, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर जोड़ लिया, फिर 1 को ले लिया और यहाँ पर दूसरी टाइम में माइनस लगाते हैं, ठीक है, दूसरे टाइम में माइनस लगाते हैं। फिर उसके बाद 4 4 को पकड़ा, ठीक है, यहाँ पर 1 इंटू 4 को पकड़ा, 9 इंटू 1 को पकड़ा, ठीक है। तो इस तरीके से डिटरमिनेंट को सॉल्व किया और -20 यहाँ पर आपका आंसर आया, ठीक है। इसको क्या मैंने माना था, इसको मैंने डेल माना था, ठीक है। डेल को सॉल्व करा और आपका आंसर आया -20, ठीक है। अब -20 आया तो not equal 0 हम लिख देंगे, ठीक है, not equal 0 लिख देंगे तो क्रैमर रूल यहाँ पर अप्लाई हो जाएगा, ठीक है। अब क्रैमर रूल यहाँ पर अप्लाई तो हो गया, अब मुझे क्या करना है यह यहाँ पर समझने वाली बात है, ठीक है। अब क्रैमर रूल में हमको डेल एक्स, डेल वाई और डेल जेड की वैल्यू को फाइंड करना है। ये कैसे फाइंड करेंगे, जो राइट साइड में कोफिशिएंट दिया हुआ है 8 11 6, इसको हर एक कॉलम से रिप्लेस करेंगे, ठीक है। फर्स्ट टाइम मैंने 1 4 9 को स्किप किया और 8 11 6 को यहाँ पर रिप्लेस किया, ठीक है। यहाँ पर राइट साइड में 8 11 6 था, इसको C1 में लाया और रिप्लेस किया, ठीक है। यहाँ पर C1 में रिप्लेस करके डिटरमिनेंट की वैल्यू को फाइंड कर लिया, ठीक है। यहाँ पर C1 में रिप्लेस किया तो डिटरमिनेंट की वैल्यू आई कितनी, -10, ठीक है। यहाँ पर डेल एक्स की वैल्यू -10 आ गई, ठीक है। आप कैसे इसको रिप्लेस करा आप सभी समझ पाए होंगे कि जो राइट साइड में वैल्यू दी है 8 11 6, इसको फर्स्ट C1 से रिप्लेस किया और बाकी को एज it is रख दिया, 1 2 -3 को एज it is रख दिया और फिर 1 1 1 को एज it is रख दिया, ठीक है। उसके बाद इसको सॉल्व कर लिया, फिर -10 आ गया। इसी प्रकार डेल वाई को फाइंड करा। अब डेल वाई में क्या करा कि C1 को एज it is रखा और C3 को भी एज it is रखा, लेकिन C2 को रिप्लेस किया और C2 को रिप्लेस उसी इक्वेशन से करेंगे 8 11 6, जो राइट साइड का इक्वेशन था उससे ही रिप्लेस करेंगे। और यहाँ पर डेल वाई की वैल्यू को फाइंड करा तो -30 डिग्री -30 आ गया, ठीक है। अब सेम ही डेल जेड फाइंड करेंगे। अब डेल जेड में क्या करेंगे, C3 को रिप्लेस करेंगे 8 11 6 और C1 और C2 को एज it is रख दिए, ठीक है। अब यहाँ पर एज it is रखने के बाद डेल जेड की वैल्यू को फाइंड करा तो कितना आया, -120। अगर आप सभी को डिटरमिनेंट सॉल्व करना नहीं आता तो आप सभी को दिक्कत होगी, वरना इसमें कोई दिक्कत वाली बात नहीं है और ना ही कोई नया कंसेप्ट इसमें दिया गया है। सिर्फ डिटरमिनेंट को सॉल्व करना आना चाहिए। डिटरमिनेंट को सॉल्व करने का एक ही तरीका होता है कि 1 को मैंने ऐसे यहाँ पर 1 को ऐसे पकड़ लिया और 6 इंटू 2 और -3 इंटू 11 कर दिया, ठीक है। जैसे यहाँ पर किया गया है 6 इंटू 2 12 आ गया और -3 इंटू 11 13 आ गया। ऐसे ही ये नॉर्मल तरीके से सॉल्व होता है। डिटरमिनेंट को सॉल्व करना बच्चों का खेल है, ठीक है। तो यहाँ पर del x del y del z की वैल्यू निकल गई। अब हम क्रैमर रूल को यहाँ पर अप्लाई करेंगे। अब एक्स की वैल्यू को फाइंड करने के लिए क्या करेंगे, डेल एक्स अपान डेल कर देंगे। वहाँ पर डेल की वैल्यू मैंने क्या निकाली थी, यहाँ पर डेल की वैल्यू मैंने क्या पहले निकाली थी, ठीक है। यहाँ पर डेल की वैल्यू -20 आई थी, -20 यहाँ पर आई थी और डेल एक्स की वैल्यू -10 आई थी, तो एक्स की वैल्यू 1/2 हो गई। और ऐसे ही डेल वाई बाई डेल करेंगे तो 3/2 हो जाएगा, क्योंकि -30 अपान -20 हो जाएगा। और फिर जेड की value del Z upon del कर देंगे तो -120 अपान -20 हो जाएगा। यहाँ पर 6 की वैल्यू, तो एक्स वाई जेड की वैल्यू 1/2, 3/2 और 6 आ गए। तो यही था आपका फाइनली क्रैमर रूल, जिसको मैंने इस वीडियो में आप सभी के साथ डिस्कस करा। तो मिलते हैं एक नई ऐसे ही 5 मार्क्स के मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस की सीरीज के साथ। तब तक के लिए good bye, tata, love you all.